prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. एक जज ने अपनी पत्नी को ट्रिपल तलाक दिया और सजा से बचने के लिए तारीख की हेराफेरी कर दी। तलाक एक ऐसा शब्द है जिसे कोई भी शादीशुदा महिला सुनने पसंद नहीं करेगी। एक ऐसा ही ट्रिपल तलाक का मामला सामने आया है। Kerala के पलक्कड़ जिला सत्र अदालत के जज कलाम पाशा की पत्नी ने तीन तलाक देने के संबंध में शिकायत दर्ज कराने के लिए Kerala हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। खबरों के मुताबिक कलाम पाशा की पत्नी ने यह भी आरोप लगाया है कि कलाम पाशा के भाई और रिटायर्ड जज बी कमाल पाशा ने उन्हें धमकी दी है। महिला के मुताबिक कलाम पाशा ने धमकी दी है, अगर उसने तलाक देने से इनकार किया तो अंजाम बुरा होगा। शिकायतकर्ता महिला ने कहा है कि कलाम पाशा ने 1 मार्च 2018 को उन्हें तीन तलाक दिया था। उन्होंने उसी दिन उसी बाबत एक खत भेजा, मगर बाद में उन्होंने एक और खत भेजते हुए कहा कि टाइपिंग की गलती थी, मूल तारीख 1 मार्च 2017 थी। महिला ने आरोप लगाया कि कानूनी प्रक्रियाओं से बचने के लिए ये कोशिश की गई थी, जिस कारण तीन तलाक के खिलाफ कानून को लागू करने से पहले किसी तारीख का जिक्र किया गया। वहीं आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक किसी न्यायाधीश के खिलाफ केस दर्ज करने के लिए संबंधित मुख्य न्यायाधीश की इजाज़त आवश्यक है। दो साल से पहले हाई कोर्ट के संज्ञान में मामला आने के बाद इस पर प्राथमिकी जांच की गई थी। 30 जुलाई 2019 को भारत की संसद ने तीन तलाक के खिलाफ कानून पास कर इसे दंडनीय अपराध घोषित किया था। इसे इसी साल के 1 अगस्त से लागू भी कर दिया गया था। अधिनियम 2019 के तहत तीन बार तलाक बोलना या लिखित या मेल या एसएमएस व्हाट्सएप के माध्यम से ट्रिपल तलाक देना गैर कानूनी माना जाता है, जिसमें तीन साल का सजा का प्रावधान भी है अपराध साबित होने पर। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.